हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। मैं हूं Rajesh Sharma और आप देख रहे हैं मेरा channel study time by Rajesh Sharma. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा दस की अंग्रेजी की बुक footprints without feet का third chapter the midnight visitor. और इस लेसन के अंदर भी हम पिछले वीडियो की तरह पाठ का पूरी तरीके से अंग्रेजी से हिंदी में ट्रांसलेशन करेंगे और जो भी यहाँ पर डिफ़िकल्ट मीनिंग्स आएगी उनका भी हम अर्थ देखेंगे। और इसके अलावा इस लेसन के अंदर जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपके दिए हुए हैं रीड एंड फाइंड आउट के रूप में, उनको भी हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। और एक बात ये कि इससे पहले मेरे इसी बुक के पहला और दूसरा पार्ट जो मैंने पढ़ाया है उनके भी वीडियो आ चुके हैं। यदि आपने मेरे लास्ट वीडियो नहीं देखे हैं तो मेरा चैनल Subscribe कर लें, studytime by Rajesh Sharma, और वहाँ जा कर के आप मेरे लास्ट वीडियो देख सकते हैं। और ये एक बेहद रोमांचक, फुल ऑफ थ्रिल, यानी बहुत ही रोमांच से भरा हुआ पार्ट है, इसलिए आप मिस नहीं करें इसको और देखें शुरू से अंत तक, जिससे आपके ये लेसन पूरी तरह समझ में आ जाए। इसमें होता क्या है कि ऑसिबल ए सीक्रेट एजेंट, ऑसिबल नाम का एक सीक्रेट एजेंट है, मतलब एक जासूस है, is expecting to get a very important report, और ये बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट प्राप्त करने की अपेक्षा कर रहा है, एक्सपेक्ट कर रहा है। अनदर सीक्रेट एजेंट मैक्स, एक दूसरा सीक्रेट एजेंट भी है जिसका नाम मैक्स है, threatens him with a pistol demanding the report. और ये मैक्स नाम का जो अनदर सीक्रेट एजेंट है वो अपनी पिस्तौल से धमकाता है, थ्रीटन करता है ऑसेबल को, और उससे उस रिपोर्ट को लेने की डिमांड करता है। डज ऑसिबल आउटविट हिम? तो इस लेसन के अंदर हम देखेंगे कि क्या ऑसिबल मैक्स नाम का जो दूसरा जासूस है उसे आउटविट करता है या नहीं करता है। तो देखें वीडियो को शुरू से अंत तक। तो आइए शुरू करते हैं, let's start. Ausable did not fit any description of a secret agent Fowler had ever read. यानी फाउलर ने जो कुछ भी अब तक पढ़ा था सीक्रेट एजेंटों के बारे में कि भाई सीक्रेट एजेंट ऐसे होते हैं, तो इस तरह का कोई भी वर्णन, कोई भी डिस्क्रिप्शन ऑसेबल के बारे में फिट नहीं होता था। यानी किस कोई भी बात जासूस वाली ऑसेबल के अंदर मेल नहीं खाती थी। डिस्क्रिप्शन मतलब वर्णन।
Following him down the rusty corridor of the gloomy French hotel where Ausable had a room. और इस फाउलर नाम के आदमी ने ऑसेबल का पीछा किया उस ग्लूमी फ्रेंच होटल के, यानी अंधेरे से भरे हुए उस फ्रांसीसी होटल के मस्टी कॉरिडोर से होता हुआ, यानी सीलन से भरे हुए गलियारों से होता हुआ, where Ausable had a room, और उसका पीछा करते करते ये फाउलर नाम का आदमी ऑसेबल के साथ वहाँ पहुँच गया जहाँ उसका कमरा था। फाउलर फेल्ट let down, और जब ये वहाँ पहुँचा तो फाउलर ने जो कमरे की स्थिति देखी उसे देख करके वो let down हो गया, मतलब निराश हो गया, क्योंकि कमरा कोई ज़्यादा बड़ा नहीं था। It was a small room, ये एक छोटा कमरा था, on the sixth and top floor. और ये जो कमरा था ऑसेबल का, ये उस होटल के छठे माले पर यानी छठी मंजिल पर स्थित था और होटल की वो टॉप फ्लोर थी, यानी अंतिम मंजिल थी। एंड स्केयर्सली, स्केयर्सली का मतलब होता है मुश्किल से ही, a setting for a romantic adventure. और ये कमरा बिल्कुल भी उपयुक्त नहीं था किसी रोमांटिक एडवेंचर के लिए, किसी रोमांटिक साहसिक कार्यों के लिए। Ausable was for one thing fat. Ausable के लिए एक बात ये थी कि वो मोटा था, वेरी फैट, मोटा ही नहीं बल्कि वेरी फैट, बहुत ज़्यादा मोटा था। And then there was his accent, और एक बात ये थी कि उसका जो एसेंट था, जो लहजा था बोलने का, though he spoke French and German passably, हालांकि वो जर्मन और फ्रेंच दोनों ही भाषाएं पासिबली यानी बड़ी सफलतापूर्वक स्पॉक बोल सकता था या बोलता था। He had never altogether lost the American accent, लेकिन फिर भी इन भाषाओं को बोलते वक्त भी उसका जो अमेरिकन लहजा था, he had brought to Paris from Boston twenty years ago, यानी बीस साल पहले जब वो बोस्टन से पेरिस आया था और जो उसकी बोलचाल के अंदर जो अमेरिकन एसेंट था, जो अमेरिकन लहजा था, वो अभी गया नहीं था। कहने का मतलब वो चाहे फ्रांसीसी बोले या जर्मन भाषा बोले, सब में अमेरिकन लहजा भी शामिल होता था all together. You are disappointed, Ausable said busily over his shoulder. उसके कंधों के ऊपर से घरघराती आवाज़ में ऑसेबल ने फाउलर से कहा कि तुम डिसअपॉइंटेड हो, मतलब तुम निराश हो। डिसअपॉइंटेड का मतलब निराश। You were told that I was a secret agent, a spy dealing in espionage and danger. You were told यानी तुमको ये बताया गया था कि I was a secret agent, a spy dealing in espionage and danger, कि मैं एक सीक्रेट एजेंट हूँ, ए स्पाई एक जासूस हूँ, dealing in espionage and danger, और मैं हमेशा खतरों में और जासूसी के कार्यों में लिप्त रहता हूँ। You wish to meet me because you are a writer, तुमने मुझसे मिलने की इच्छा की, विश्ड इच्छा की, because you are a writer, कि तुम एक राइटर हो। यंग एंड रोमांटिक, एक युवा और रोमानियत से भरे हुए, यानी कल्पना से भरे हुए, यानी तुमने मुझसे मिलने की इच्छा की क्योंकि तुम एक लेखक हो और जवान हो और बहुत ही कल्पनाशील हो। रोमांटिक का मतलब होता है कल्पनाशील। You envisioned mysterious figures in the night, the crack of pistols, drugs in the wine. और एनविजन का मतलब होता है देखना, मिस्टीरियस फिगर्स यानी रहस्यमयी आकृतियाँ, इन द नाइट यानी रात में, द क्रैक ऑफ पिस्टल्स यानी पिस्तौलों की आवाज़ें, ड्रग्स इन द वाइन यानी शराब के अंदर नशीली दवाइयाँ मिली हुई होना, यानी तुमने रात के अंदर रहस्यमयी आकृतियाँ, पिस्टल्स के, अ, गूंजने की आवाज़ या कड़कने की आवाज़ और शराब के अंदर नशीली दवाइयाँ मिलाने की जो बातें हैं वो तुमने एनविजन की है, यानी तुमने देखी है। Instead you have spent a dull evening, और इसके बजाय तुमने स्पेंट यानी बिताई है डल इवनिंग, बहुत ही उबाऊ शाम, in a French music hall, एक फ्रेंच म्यूजिक हॉल के अंदर, with a sloppy fat man, एक बेढंगे मोटे आदमी के साथ, who instead of having messages, जो बजाय प्राप्त करता संदेश, स्लिप्ड इनटू his hand, उसके हाथ के अंदर, बाई डार्क आइड ब्यूटीज, काली आँखों वाली सुंदर महिलाओं के द्वारा, gets only a prosaic telephone call, और उसने सिर्फ इन चीज़ों के बजाय उसने सिर्फ क्या चीज़ प्राप्त की, सिर्फ उबाऊ टेलीफोन कॉल प्राप्त की, making an appointment in his room, अपने कमरे के अंदर अपॉइंटमेंट के लिए, मिलने के लिए। यू हैव बीन बोर्ड, मैं जानता हूँ कि यू हैव बीन बोर्ड, तुम बोर हो गए हो, तुम पूरी तरह से परेशान हो गए हो। The fat man chuckled to himself, वह मोटा आदमी, फैट मैन, चकल्ड, चकल्ड का मतलब मनी मन में हंसना, अंदर ही अंदर से हंसना, टू हिमसेल्फ अपने आप पर अंदर ही अंदर हंसा। As he unlock the door of his room, जब उसने अपने कमरे का दरवाज़ा अनलॉक किया मतलब खोला, एंड स्टूड असाइड, और एक तरफ हट कर के खड़ा हो गया, असाइड यानी एक तरफ हटना, to let his frustrated guest enter, अपने उस फ्रस्ट्रेटेड गेस्ट को अंदर आने देने के लिए, उस परेशान मेहमान को यानी फाउलर को उस कमरे के अंदर आने देने के लिए वो एक तरफ हट करके खड़ा हो गया। You are disillusioned, Ausable told him. तुम पूरी तरह से निराश हो गए हो, ऑसेबल ने उससे कहा। बट टेक चीयर, लेकिन खुशियाँ मनाओ, माई यंग फ्रेंड्स, मेरे युवा मित्र, presently you will see a paper, अब वर्तमान में यानी थोड़ी देर में, you will see a paper, तुम एक कागज़ देखोगे, एक क्वाइट इम्पॉर्टेंट पेपर, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण पेपर है, for which several men and women have risked their lives, और जिसके लिए बहुत सारे, सेवरल यानी बहुत सारे, मैन एंड वीमन यानी लोग और महिलाएं, यानी आदमी और महिलाएं, हैव रिस्क्ड देयर लाइफ्स यानी उस कागज़ के लिए बहुत सारे पुरुषों ने और महिलाओं ने अपने जीवन को रिस्क में डाला है, दाव पर लगाया है, जोखिम में डाला है। कम टू मी, मेरे साथ आओ, some day soon, that paper may well affect the course of history, किसी दिन जल्दी ही दैट पेपर यानी वह कागज, मे वेल अफेक्ट बहुत अच्छी तरीके से अफेक्ट कर सकता है, प्रभावित कर सकता है, द कोर्स ऑफ हिस्ट्री यानी हिस्ट्री की दिशा को बदलने में, यानी इतिहास की दिशा बदलने में। In that thought is a drama, क्या इस विचार के अंदर कोई ड्रामा है, कोई नाटक है? इज़ देयर नॉट, क्या वहाँ नहीं है? एज ही स्पोक, जैसे ही वो बोला, Ausable close the door behind him, Ausable ने कमरे का दरवाज़ा उसके पीछे बंद कर दिया। Then he switched on the light, फिर उसने बिजली जलाई। And as the light came on, और जैसे ही बिजली जली, यानी उस कमरे के अंदर जो पहले अंधेरा था और जैसे ही उसमें प्रकाश हुआ, Fowler had his first authentic thrill of the day, और तब फाउलर ने ऑफ द डे यानी उस दिन का, हिज फर्स्ट यानी अपना पहला, ऑथेंटिक थ्रिल यानी वास्तविक, थ्रिल का मतलब रोमांच, यानी वास्तविक रोमांच उसने देखा। For half way across the room, क्योंकि कमरे में यानी आधे कमरे में ही, यानी कमरे की लंबाई के मध्य भाग में, a small automatic pistol in his hand stood a man, एक आदमी खड़ा हुआ था अपने हाथ में एक स्मॉल यानी छोटी ऑटोमेटिक पिस्टल लिए हुए, एक जो है ऑटोमेटिक, अ, जो है पिस्तौल लिए हुए एक आदमी वहाँ खड़ा हुआ था। Ausable blinked a few times, Ausable ने उस आदमी को जैसे ही देखा उसने अपनी आंखों को ब्लिंक किया, मतलब झपकाया दो तीन बार। Max, he wheezed, you gave me a quite start.
यानी वो पहचान गया ऑसेबल कि वो आदमी जो खड़ा हुआ था हाथ में पिस्टल लिए हुए वो मैक्स था। यानी ही विज्ड, विज्ड यानी वो उसने कहा, मतलब घरघराती आवाज़ में कहा, Max he whizzed, you gave me a quite start. उसने कहा घरघराती हुई आवाज़ में, यानी ऑसेबल ने अपनी घरघराती हुई आवाज़ में कहा कि अरे मैक्स तुम हो ये, तुमने तो मुझे आज चकित कर दिया। You gave me a quite start, तुमने मुझे काफ़ी चकित कर दिया है। I thought you were in Berlin, मैं तो ये सोचता था, ये समझता था कि तुम बर्लिन में हो। What are you doing here in my room, और तुम यहाँ मेरे इस कमरे में क्या कर रहे हो। तो प्यारे बच्चों, आपने देखा अब तक कि ऑसेबल नाम का एक जासूस है और फाउलर नाम का एक राइटर है, युवा राइटर, कल्पनाशील। वो शायद किसी चीज़ की खोज में ऑसेबल नाम के जासूस का पीछा करता है और पीछा करता हुआ उसके कमरे तक पहुंचता है। और जब वो उसके कमरे में पहुंचता है तो वहाँ वो चकित रह जाता है, बहुत ही थ्रिल्ड हो जाता है जब वो वहाँ एक तीसरे व्यक्ति मैक्स को देखता है जिसके हाथ में एक पिस्टल है। तो यहाँ पर वो दो जासूसों को आपस में देखता है खड़े हुए। तो इससे संबंधित यहाँ पर जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उनको हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। रीड एंड फाइंड आउट, पढ़ो और पता लगाओ। जैसे पहला क्वेश्चन है, how is Ausable different from other secret agents, यानी ऑसेबल दूसरे सीक्रेट एजेंट से कैसे भिन्न था। तो इसका आंसर हम इस तरह कह सकते हैं कि Ausable doesn't appear to be active and agile as a secret agent is suppose to be, यानी जैसा माना जाता है कि सीक्रेट एजेंट काफ़ी एक्टिव और एजाइल होते हैं, उसके बिल्कुल ये विपरीत था। Because he is very fat, क्योंकि ये बहुत ही मोटा था। His accent is not proper, इसके अलावा इसका जो बोलने का लहजा था वो भी सही नहीं था। Though he speaks French and German passively, हालांकि ये जर्मन और फ्रांसीसी भाषा आसानी से बोल लेता था। He has never altogether lost the American accent, फिर भी इसका जो अमेरिकन लहजा था वो पूरी तरह से गया नहीं था। He has brought to Paris from Boston, जो ये पेरिस आया था बोस्टन से तब लेकर के आया था ट्वेंटी ईयर्स एगो, बीस साल पहले। अब देखिए इसका second question, who is Fowler and what is his first authentic thrill of the day, यानी फाउलर कौन है और what is his first authentic thrill of the day, और उस दिन का उसका जो फर्स्ट ऑथेंटिक थ्रिल है वो क्या है। तो इसका आंसर हम इस तरह दे सकते हैं कि Fowler is a young and romantic writer, Fowler एक यंग रोमांटिक राइटर है। His first authentic thrill of the day is the sudden appearance of the other secret agent Max with a small automatic pistol in his hand in Ausable's room. यानी फाउलर एक युवा और रोमांटिक लेखक है और ऑसेबल के कमरे में दूसरे जासूस मैक्स को उसके हाथ में एक छोटी स्वचालित पिस्तौल के साथ आकस्मिक उपस्थिति उसका दिन का पहला असली रोमांच है। तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम इतनी बात करेंगे और अगले वीडियो में इसी चैप्टर के सेकंड पार्ट के साथ हमारी और तुम्हारी एक बार फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप बने रहें मेरे साथ और देखें मेरे वीडियोस को मेरे चैनल पर। तो प्यारे बच्चों, that's all for today. See you again in next video. Till then keep watching my videos. Have a nice time, stay at home, stay safe. Thank you very much.